ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, पिछले कुछ वीडियोस में मैंने Harry Potter Novel की लेखिका J. K. Rowling का कई बार उल्लेख किया, जिन वीडियोस में हमने LGBTQ एजेंडा के बारे में, उनके सेक्सुअल लिबरेशन और बहुत ही भयानक ऐसे रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा के बारे में जिन वीडियोस में हमने चर्चा की, उनमें कई बार मैंने J. K. Rowling के बारे में आपको बताया कि किस प्रकार से लिबरल्स और वोक्स J. K. Rowling के खून के प्यासे बन गए हैं। और देखिए, यहाँ पर मैं खून के प्यासे बन गए हैं, ये जो शब्द प्रयोग, ये जो मुहावरा मैं उपयोग कर रहा हूँ, वो केवल कुछ एग्जैजरेट करने के लिए, अतिशयोक्ति करने के लिए मैं आपको ये ऐसे शब्दों का उपयोग कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लिटरली, अक्षरशः सच में लिबरल्स और वोक्स पिछले पाँच छः वर्षों से J. K. Rowling के खून के प्यासे बन गए हैं। मतलब पाँच छः वर्षों से लगातार उनको डेथ थ्रेट्स मिल रहे हैं, जान से मारने की धमकियां, उनके परिवार को धमकियां मिल रही है, उनके घर के बाहर प्रोटेस्ट आदि करना हो या उनको काम ना मिले, उनको कैंसिल कर दिया जाए, इसके लिए लगातार प्रयास हो रहे हैं। वार्नर ब्रदर्स उनको काम ना दे, उनके उनका पब्लिकेशन डूब जाए, टूट जाए, इसके लिए प्रयोग किए जा रहे हैं। उनकी पब्लिकेशन में काम करने वाले जो लोग हैं उनको लगातार प्रेशराइज किया जा रहा है कि उनकी पब्लिकेशन को छोड़ दिया जाए। कई सारे लोगों ने तो रिज़ाइन भी कर दिया उनकी पब्लिकेशन से, कई सारे जो ऑथर्स हैं उन्होंने। ये लगातार पिछले पाँच छः वर्षों से हो रहा है ताकि वे टूट जाए, उनका कैरेक्टर असैसिनेशन करने का प्रयास किया जा रहा है। ये ये बहुत कुछ हुआ है पिछले पाँच छः वर्षों में। और ये मैं सारी घटनाएं तो आपको बताने वाला हूं, पर सब कुछ बता नहीं सकता क्योंकि ये जो सीरीज़ है घटनाओं की वो बहुत बड़ी है। लगभग 2017 से J. K. Rowling ने अपने विचार इस विषय में रखना शुरू किया और तब से लेकर के अभी तक उन्होंने कई सारे ट्वीट्स किए हैं, कई सारे, एक दो या दस बारह ट्वीट्स की बात नहीं है, लगातार वो इस विषय के बारे में ट्वीट्स करते आई हैं, अपने विचार रखते आई है, लगातार उनका विरोध होते आया है। उनके नॉवेल्स के माध्यम से भी कुछ कैरेक्टर्स उन्होंने ऐसे लिखे हैं ताकि इस रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा का विरोध हो सके। और जो कुछ भी सीरीज, जो घटनाएं हुई है, सब मैं आपको बताने वाला हूँ। उनकी ही Novel पर आधारित जो Harry Potter सीरीज जो सबको बहुत पसंद है, उसके तीन मुख्य कैरेक्टर्स, हैरी, हरमाइनी और रॉन, Daniel Radcliffe, Rupert Grint और Emma Watson, उन तीनों ने भी साथ नहीं दिया J. K. Rowling का, उल्टा उनका खुलकर विरोध किया। Daniel Radcliffe तो जाकर जो Trans Activists हैं उनके साथ में राउंड टेबल करके उसको, उस राउंड टेबल को होस्ट किया Daniel Radcliffe ने, Harry Potter कैरेक्टर जो जिसने प्ले किया है। चलिए शुरुआत से मैं आपको बताता हूँ क्या क्या हुआ है। आपको अपने कानों पर विश्वास नहीं होगा कि भाई बस अपने विचार रखने के कारण कि भाई स्त्री जो बायोलॉजिकली जो स्त्री है वो स्त्री है, जो जिसका पुरुष का शरीर है वो पुरुष है, बस ये कहने के कारण ये सब कुछ हो रहा है आज वेस्टर्न वर्ल्ड में। चलिए सबसे पहले 2017 से शुरू करते हैं।
Rowling likes a tweet linking to a controversial since deleted Medium article referring to a theoretical trans woman in a female space as a stranger with a penis. अब ये जो आर्टिकल मैं आपको पढ़कर बता रहा हूँ ये एक वोक के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है, इसलिए J K Rowling को टारगेट करने के उद्देश्य से ये आर्टिकल लिखा गया है। तो मैं केवल घटनाएं आपको बता रहा हूँ, आप विकीपीडिया पर भी जाकर इसके बारे में पढ़ सकते हैं, पूरी सीरीज घटनाओं की आपको मिल जाएगी। फीमेल स्पेस मतलब जो महिलाओं के लिए टॉयलेट आदि होता है लेडीज़ के लिए, उसमें जो ट्रांस अपने आप जो पुरुष अपने आप को महिला कहकर, ट्रांस वुमन कहकर वहाँ पर जाते हैं, उनके लिए a stranger with a penis ऐसा शब्द उस आर्टिकल में यूज़ किया था, क्योंकि उसका पेनिस शारीरिक रूप से तो पुरुष है पर अपने आप को स्त्री कह रहा है <laughs> और महिलाओं के बाथरूम में जा रहा है, तो उसके लिए स्ट्रेंजर विथ अ पेनिस ये शब्द उपयोग किया था, उसको लाइक किया था J K Rowling ने 2017 में। हालांकि वो आर्टिकल अभी वो ट्वीट डिलीट कर दिया है, ऐसा लिखा है यहाँ पर। इसके बाद 2018 में in March Rowling likes and then unlikes, पहले लाइक किया बाद में अनलाइक कर दिया, a tweet referring to a trans woman as men in dresses and implying that trans rights are misogyny. बाद में ये कहा गया कि भाई गलती से लाइक हो गया था J K Rowling के स्पोक पर्सन ने, क्योंकि 2018 में शुरुआत ही हुई थी J K Rowling के द्वारा अपने विचारों को रखने की। शुरुआत में J K Rowling ने बाद में अभी कुछ फरवरी में इसी वर्ष 2023 में एक पॉडकास्ट भी हुआ, उसमें J K Rowling ने बताया भी कि मैंने कई बार बहुत पहले से ये अपने विचार में रखना चाहती थी, पर मेरे जो साथी थे साथ में काम करने वाले वो कहते थे कि मत रखिए विचार, बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल है, आपका करियर समाप्त कर देंगे ये लोग, इसलिए शुरुआत में मैं अपने खुलकर विचार व्यक्त नहीं कर पाती थी। ये J K Rowling ने स्वयं कहा है हाल ही के पॉडकास्ट में। तो 2018 में शुरुआत ही हुई थी J K Rowling के द्वारा अपने विचार रखने की। उन्होंने बस इस ट्वीट को लाइक किया, इस कारण से इतना विरोध हुआ कि आखिरकार उनको वो अनलाइक करना पड़ा था 2018 में। क्या लिखा था उस ट्वीट में, वो ट्वीट मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। I was shouted at by men at my first Labour Party meeting aged 18 because I asked them to remove a page 3 calendar. I have been told to toughen up, be louder, stronger, independent. I have often not felt supported. Men in dresses get uh, brocialist solidarity I never had. That's misogyny. <laughs> मतलब एक महिला है, उन्होंने लिखा कि भाई लेबर पार्टी मीटिंग में जब मैं पहली बार गई थी, अठारह वर्ष की थी, वहाँ मैंने वहाँ पर केवल एक पेज थ्री कैलेंडर उतारने के लिए, निकालने के लिए कहा, तो मुझे कहा कि भाई तुम इंडिपेंडेंट बनो, स्ट्रांग बनो, टफ बनो। मुझे ऐसा कभी भी सपोर्ट नहीं मिला जैसा सपोर्ट मेन इन ड्रेसेस वालों को मिल रहा है। मतलब जो पुरुष महिलाओं के कपड़े पहनकर अपने आप को ट्रांस वुमन कह रहे हैं, उनको जिस प्रकार से ये पूरा इकोसिस्टम सपोर्ट करता है, वैसा भाई मैं एक महिला हूँ पर मुझे भी वैसा कभी सपोर्ट नहीं मिला।
बस इसको उन्होंने लाइक किया था, इसको लेकर उस समय इतना बवाल मचा था, उनको आखिरकार उसे अनलाइक करना पड़ा। पर उसके कारण J K. Rowling अंदर से इतनी ज़्यादा वो और ज़्यादा वो दृढ़ हो गई अपने विचारों पर कि उसके बाद में लगातार फिर उन्होंने एक के बाद एक के बाद एक के बाद फिर खुलकर अपने विचार रखना शुरू किया। और देखिए ये बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसका अर्थ मैं कोई J K. Rowling को सपोर्ट करता हूँ या उनके सारे व्यूज़ को सपोर्ट करता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। J K. Rowling खुद स्वयं एक लेफ्टिस्ट है, <laughs> स्वयं एक वोक है, लिबरल है। पर बाकी वोक्स को प्रॉब्लम ये है कि भाई वो हमारी इतनी वोक क्यों नहीं है, हमारी इतनी लिबरल क्यों नहीं है, बस ये समस्या है बाकी वोक्स को। बाकी J K. Rowling lesbian, gay, bisexual, omnisexual, pansexual, इसके प्रति भी सेक्सुअल अट्रैक्शन है, उसके प्रति भी सेक्सुअल अट्रैक्शन है, मुझे इसके साथ भी सोना है, उसके साथ भी सोना है, सबके साथ सोना है, ये जो सेक्सुअल लिबरेशन का एजेंडा है उसको J K. Rowling सपोर्ट करती है। बस ये जो रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी का एजेंडा है उसको वो सपोर्ट नहीं करती। यहाँ तक कि J K. Rowling ने एल्बस डम्बलडोर, डम्बलडोर का जो कैरेक्टर है Harry Potter सीरीज़ में, उसको गे बना दिया है। अभी हाल ही में जो फैंटेस्टिक बीस्ट रिलीज़ हुई थी आखिर वाली, उसमें डम्बलडोर को गे दिखाया है। और <laughs> इसको लेकर द प्रिंट ने एक आर्टिकल लिखा था J K. Rowling को ट्रोल करते हुए, उनको उन, उनका विरोध करते हुए भारत के एक मीडिया हाउस ने, पब्लिकेशन ने, द प्रिंट का प्रिंट ने आर्टिकल लिखा था। वो आप पढ़ेंगे ना तो हंस हंस कर लोटपोट हो जाएंगे। एक मैं कुछ पढ़कर बताता हूँ उस आर्टिकल का हिस्सा। J.K. Rowling's latest transphobic tweets have once again highlighted her exclusionary behavior and put her in a spot. This isn't exactly shocking because Rowling has faced ire for propagating transphobic and trans-exclusionary radical feminist opinions earlier as well. One look at the Harry Potter series can tell you how embarrassingly undiverse it is. Afterthought, post-script revelations on Twitter about her characters do not count. मतलब Harry Potter का जो वर्ल्ड यूनिवर्स J K. Rowling ने क्रिएट किया है उसको लेकर भी लेफ्टिस्टों को, लिबरल्स को प्रॉब्लम है। ये केवल भारत के एक मीडिया हाउस ने आर्टिकल लिखा है ऐसी बात नहीं है। आप दुनिया मतलब अमेरिका के या दुनिया भर के लिबरल्स और वोक्स Harry Potter जो यूनिवर्स है उसको भी क्रिटिसाइज करते हैं। क्यों क्रिटिसाइज करते हैं कि भाई इसमें सब के सब हेट्रोसेक्सुअल क्यों नहीं, क्यों है, इसमें आ, जो जेंडर को लेकर कंफ्यूज्ड कैरेक्टर्स क्यों नहीं दिखाए हैं, और एक ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से सारे कैरेक्टर्स लिखे गए हैं, पुरुषों के पॉइंट ऑफ व्यू से कैरेक्टर्स लिखे गए हैं, महिलाओं को, फीमेल कैरेक्टर्स को उस प्रकार से अपने सेक्सुअलिटी को एक्सप्लोर करते हुए नहीं दिखाया है, बाइसेक्सुअल, पैनसेक्सुअल, ओमनीसेक्सुअल, इसके साथ भी सुना है उसके <laughs> ये ऐसे कैरेक्टर्स क्यों नहीं लिखे हैं, इसको लेकर आपको कई सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे। ये तो भारत के एक मीडिया हाउस का आर्टिकल मैं पढ़कर बता रहा हूँ। आगे पढ़िए, देखिए क्या लिखा है।
Declaring Dumbledore as queer and endorsing a black Hermione are the most prominent examples of Rowling retrospectively trying to add diversity in the otherwise white heteronormative wizarding world she first created. मतलब अभी अपने आप को बहुत मैं डाइवर्सिटी में बिलीव करती हूँ ये दिखाने के लिए उसने डम्बलडोर को क्वीर गे दिखा दिया है और ब्लैक हरमाइनी को वो एंडोर्स कर रही है। लिबरल्स और वोक्स के द्वारा मांग की जा रही थी पिछले कुछ वर्षों से कि भाई हरमाइनी का जो कैरेक्टर है उसको ब्लैक दिखाया जाए, उसको ब्लैक कैरेक्टर <laughs> लिया जाए अगली फिल्मों में, तो उसको भी J. K. Rowling ने सपोर्ट किया था और डम्बलडोर को तो ऑलरेडी उसने गे दिखाई दिया है। तो ये करके वो अपने आप को अभी डाइवर्स मैं कितना इंक्लूसिव हूँ ये दिखाने का प्रयास कर रही है। हालांकि पहले उसने जो विजार्डिंग वर्ल्ड क्रिएट किया है उसके लिए क्या शब्द उपयोग किया है, वाइट हेट्रोनॉर्मेटिव, ज़्यादातर वाइट कैरेक्टर्स है, और हेट्रोनॉर्मेटिव मतलब एक ऐसा ऐसी दुनिया जहां पर सारे के सारे कैरेक्टर्स को अपोजिट सेक्स के प्रति अट्रैक्टेड दिखाया जाए। हेट्रोसेक्सुअल कहते हैं ना लिबरल्स, मतलब स्त्री पुरुष के प्रति आकर्षित हो रही है, पुरुष स्त्री के प्रति आकर्षित हो रहा है, या पुरुष और स्त्री के बीच में प्रेम दिखाया जाए, जैसा कि एक नेचुरल नैसर्गिक रूप से जो व्यवस्था है निसर्ग की, वो दिखा दिया J. K. Rowling ने। इस कारण से उनको प्रॉब्लम है। और भी बहुत सारी बातें हैं इसमें, अगर आप पढ़ेंगे ना भाई हंस हंस कर पागल हो जाएंगे। इसमें जो पाटिल सिस्टर्स है उसको लेकर भी एक बात लिखी है, मैं आपको पढ़कर बताता हूँ, रुकिए। The few non white characters she does introduce in the books are underdeveloped lazy additions that highlight her prejudice. कुछ नॉन वाइट कैरेक्टर्स भी J. K. Rowling ने अपने Novel में लिखे हैं, पर वो अंडर डेवलप्ड है, कुछ खास ऐसा उनको डेवलप नहीं किया गया। इससे उनकी जो पूर्वाग्रह की धारणा है ना, प्रिजुडिस, वो दिखाता है। Take for instance the Patil sisters. Patil sisters को कैसे दिखाया देखिए। Remember their agonising outfits at the Yule Yule क्या है पता नहीं, ball in the Harry Potter and the Goblet of Fire, dull unflattering lehengas which seemed like a mockery of Indian culture. A lot of us are still and will always be unforgiving of that travesty. Wow, Indian culture की चिंता लिबरल्स और लेफ्टिस्टों को हो रही है। वाह, तालियां बजाइए सबसे पहले तो प्रिंट। <laughs> देखिए, भारतीय वेशभूषा की चिंता लिबरल्स को हो रही है, अपने आप में कितना बड़ा आश्चर्य है। जो लिबरल्स हमेशा दिन रात सोलह श्रृंगारों के नाम से, मंगलसूत्र के नाम से, तिलक के नाम से, सिंदूर के नाम से छाती कूट कूट कर थकते नहीं है, उनको इंडियन कल्चर की चिंता हो रही है। वाओ, कितनी हिपोक्रेसी, कितनी हिपोक्रेसी। पर अभी आपने आपको दिखाना है कि भाई देखो देखो J. K. Rowling कैसे इंक्लूसिव नहीं है, या जो नॉन वाइट कैरेक्टर्स हैं उनको कैसे अच्छी तरीके से डेवलप नहीं किया। भाई मैंने Harry Potter को देखा, मुझे कभी भी नहीं लगा कि पाटिल सिस्टर्स को कोई अपमानित करने के लिए वहाँ पर उसमें उन्होंने ऐड किया था। ठीक है, जो लहंगास दिखाए हैं वो थोड़े से डल कलर के थे, और ज़्यादा बढ़िया भारतीय वेशभूषा में दिखाया जा सकता था। पर भाई आपको सच में इंडियन कल्चर की, भारतीय वेशभूषा की, हमारे संस्कृति और कल्चर से जुड़े हुए सोलह श्रृंगारों की सच में चिंता होती ना, तो भारत के वोक्स और लिबरल्स और ज़्यादातर फिल्म मेकर्स बॉलीवुड के जिन्होंने भारतीय वेशभूषा को गायब ही कर दिया है और जिन कैरेक्टर्स को भारतीय वेशभूषा में दिखाया जाता है उन्हें हमेशा नेगेटिव दिखाया जाता है। कोई फीमेल कैरेक्टर अगर साड़ी में हो, भारतीय वेशभूषा में हो, तो उसको हमेशा एकदम निगेटिव विचारों वाला, बहू पर अत्याचार करने वाला, रिग्रेसिव थॉट्स वाला, ऑर्थोडॉक्स, घिनौना, ऐसा ही दिखाया जाता है। और जो वेस्टर्न आउटफिट में होते हैं जो कैरेक्टर्स, उनको उनको सबसे ज़्यादा प्रोग्रेसिव दिखाया जाता है। आपको सच में इंडियन कल्चर की चिंता होती लेफ्टिस्टों को तो बोलो भारत के इसके बारे में कभी लिखा है इन्होंने? नहीं। यहाँ पर इनको इंडियन कल्चर की चिंता हो रही है। भाई वेस्टर्न फिल्म है वो अमेरिकन अपनी हॉलीवुड की फिल्मों में जो चाहे वो दिखाए और उनकी फिल्म में आपके इंडियन कैरेक्टर को ज़्यादा डेवलप किया जाए, ये आप सोच भी कैसे सकते हैं? ऑब्वियसली वो अंडर डेवलप्ड रहेगा उनके फिल्मों में। आप क्यों वहां से वहां से अपेक्षा क्यों कर रहे हैं? भारत के फिल्म मेकर्स कम पड़ गए आपको क्रिटिसाइज करने के लिए। वो कैसे इंडियन कल्चर का, हमारी संस्कृति का, हिंदी भाषा का कैसे मजाक उड़ाते हैं, वो नहीं दिख रहा। चलिए, ये तो प्रिंट का मैंने बीच में आर्टिकल बीच में पढ़ दिया मैंने, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में सितंबर में 2018 में ही सितंबर में Rowling likes a tweet linking to an opinion column by known TERF Janice Turner. TERF मतलब ट्रांस एक्सक्लूजनरी रेडिकल फेमिनिस्ट <laughs> मतलब फेमिनिस्टों में बहुत सारे अलग अलग ग्रुप बने हुए हैं, लिबरल्स ने बना कर रखे हैं। uh, वो फेमिनिस्ट जो Transgender एजेंडा को सपोर्ट नहीं करते उनको ट्रांस एक्सक्लूजनरी रेडिकल फेमिनिस्ट ऐसा कुछ कहा जाता है। टर्फ शॉर्ट फॉर्म में उनके लिए यूज किया जाता है। तो known TERF Janice Turner which argues yet again that trans women are inherent, uh, inherently sexual predators, referring to them, them as foxes in a hen house, identifying as hens. तो एक टर्फ <laughs> जेनिस टर्नर है, उसने एक कुछ ब्लॉग लिखा था, उसमें उन्होंने ये जो Transgender एजेंडा है पूरा रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी का, उसको क्रिटिसाइज किया था और कहा था कि भाई ये जो ट्रांस वुमन है ना, जो पुरुष है बायोलॉजिकली शारीरिक रूप से, पर स्त्री के कपड़े पहनकर अपने आप को स्त्री के रूप में आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ये लोग वो है जो जिस प्रकार से आ, कुछ मुर्गियों के बीच में कोई भेड़िया मुर्गी का भेस बनाकर जाकर बैठ जाए, वैसे ये लोग हैं, ये सेक्सुअल प्रिडेटर्स है जो महिलाओं के बाथरूम में जा कर जा रहे हैं। और कई सारी ऐसी बलात्कार की घटनाएं भी सामने आई है, नाबालिग बच्चियों के साथ में बलात्कार की घटनाएं सामने आई। मैंने इससे पहले वो वीडियोस वगैरह आपको न्यूज़ वगैरह दिखाई हुई है। भाई महिलाओं की सुरक्षा को लेकर कोई बात करे तो उसको लेकर भी ये विरोध, तो इस बार अनलाइक नहीं किया J. K. Rowling ने। सितंबर तक आते आते J. K. Rowling अपने स्टैंड पर काफ़ी अड़िग हो गई थी, और इस बार J. K. Rowling ने अनलाइक नहीं किया उसे। दिसंबर 2019, in a shift toward openly voicing her trans anti trans sentiments, Rowling vocally supports the plaintiff of an employment discrimination suit in the UK, Maya Forstater. अब ये क्या पूरी बात है मैं आपको बताता हूँ। माया फोर्स्टेटर एक महिला है जिसने 2018 में कुछ ऐसे ट्वीट्स किए थे इस रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा का विरोध करते हुए। ये कहा था कि भाई जो स्त्री का शरीर है बायोलॉजिकली शारीरिक रूप से वो स्त्री है, जो पुरुष है शारीरिक रूप से वो पुरुष है, और ये मैं रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी का विरोध करती हूँ। बस ये उसने लिखा था। इसको लेकर जिस कंपनी में वो काम करती थी उसने उन्हें उसे निकाल दिया। इसके बाद में जेके रोल पूरा कोर्ट में केस वगैरह चला था, तो J K Rowling ने माया फॉर्स्टेटर का सपोर्ट किया। क्या उसने क्या गलत कहा? शारीरिक रूप से आप जो है वो है, उसमें जेंडर को लेकर कंफ्यूजन क्रिएट करना, बाद में जाकर हार्मोन चेंज के ड्रग्स लेना, सब जो भी जो जो भी इंजेक्ट करते होंगे शरीर में वो लोग, या सेक्स चेंज ऑपरेशन करवाना, या बच्चों के साथ भी ज़्यादातर ज़्यादातर तो बच्चों के साथ में ये हो रहा है, क्योंकि स्कूल से pre school KG junior KG के बच्चों को ये दिमाग में बातें डाली जा रही है। इसको लेकर बस ओपिनियन रखा तो ये कोई एक माया फॉस्टेटर की एक बात नहीं है, कई सारे लोगों को जॉब से निकाला जा रहा है, उनको कैंसिल कर दिया जा रहा है। आप सोचिए J K Rowling के साथ इतना हो रहा है कुछ, तो कोई सामान्य व्यक्ति अगर अपनी ओपिनियन रख दे तो क्या होता होगा उसके साथ में। तो उसे काम से निकाल दिया, तो J K Rowling ने उससे सपोर्ट किया था। इसके बाद जून 2020 में in a tweet Rowling mocks the trans inclusive phrase people who menstruate. Mocks इसलिए लिखा है क्योंकि ये वोक व्यक्ति ने लिखा हुआ है, J K Rowling ने कोई मॉक नहीं किया था। सिंपल बात उस J K Rowling ने कही थी कि भाई ये पीपल हू मेंस्ट्रुएट क्या होता है, वुमेन शब्द पीपल की जगह यूज करना चाहिए था, क्योंकि महिलाओं को मेंस्ट्रुएशन जो मासिक धर्म आता है वो महिलाओं को आता है, पुरुषों को तो नहीं आता ना। पर वोक्स को इससे भी प्रॉब्लम हो गया कि भाई तुमने ये कह कैसे दिया कि स्त्रियों को मासिक धर्म आता है, पीपल शब्द उपयोग करो कि लोगों को मासिक धर्म आता है। पेंडेमिक के समय, कोरोना महामारी के समय आ, कुछ गाइडलाइंस जारी हुए थे कि मासिक धर्म जो महिलाओं को आता है, महिलाएं नहीं पुरुष, पुरुष पीपल पीपल वो मेंस्ट्रुएट, तो वो गाइडलाइंस इस फ्रेज के साथ जारी की गई थी, पीपल who मेंस्ट्रुएट। और बस J K Rowling ने कह दिया कि भाई पीपल नहीं वुमेन कहो, महिलाओं को मासिक धर्म आते हैं, अपना एजेंडा साइड रखो। बस इसको लेकर भी उस समय भी बहुत J K Rowling का विरोध हुआ। ये कुछ नहीं है, आगे आप सुनेंगे ऐस कितना कितनी भयानक परिस्थिति है। आप देखिए दोस्तों, ये लिबरल्स और वोक्स अभिव्यक्ति की आज़ादी की बातें करते हैं और सबसे ज़्यादा रेडिकल, सबसे ज़्यादा असहिष्णु यही लोग होते हैं। दुनिया में लिबरल्स के उतना रेडिकल, असहिष्णु और दूसरा कोई आपको देखने को नहीं मिलेगा। In a follow-up to the uh, previous tweet and the backlash it spawned, Rowling posts, posts a thread implying that trans activists are erasing the concept of biological sex. Biological sex का वो concept erase करे, इसमें गलत क्या कहा भाई, इसमें क्या प्रॉब्लम है?
चलिए जो भी है आगे बढ़ते हैं। इसके बाद J K Rowling ने अपने वेबसाइट पर पूरा एक एसे, एक निबंध, एक ब्लॉग लिखा था अपने विचार पूरे व्यक्त करने के लिए, और वहाँ पर वही सब बातें उन्होंने फिर से कही कि भाई मैं अपने स्टैंड पर क्लियर हूँ और इस रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा को मैं कभी भी सपोर्ट नहीं करूँगी और प्रमोट नहीं करूँगी। ये खुलकर उन्होंने अपने विचार वहाँ पर रखे थे कि ये कितना भयानक है आने वाली जनरेशन्स के लिए। इसके बाद अगस्त 2020 में J K Rowling ने अपना एक अवार्ड वापस कर दिया था। Robert F Kennedy Human Rights Organization ने एक वर्ष पहले ही 2019 में एक अवार्ड दिया था J K Rowling को, पर बाद में J K Rowling के जब ये पूरे खुलकर उन्होंने इस रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा का विरोध करना शुरू किया तो वो जो Robert F Kennedy Human Rights Organization है उन्होंने J K Rowling की आलोचना की। J K Rowling ने कहा, देखो तुम्हारे इस अवार्ड की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, ऐसे कोई अवार्ड के माध्यम से तुम मुझे अपने स्टैंड से, अपने विचारों से हिला नहीं सकते हो, मुझे तुम इस प्रकार से डिक्टेट नहीं कर सकते हो। इसके बाद सितंबर 2022 में Rowling releases a Cormoran Strike book Troubled Blood and is widely criticised. कोई क्रिटिसाइज नहीं हुआ, लिबरल्स और वो केवल क्रिटिसाइज कर रहे, कोई सामान्य लोगों ने क्रिटिसाइज नहीं किया। After she creates a villain who preys on women by wearing women's clothes, this is exactly the spectre of a sexual predator that Rowling believes hides behind the label of trans woman. भाई ये जो पुस्तक जो J K Rowling ने पब्लिश की थी, रिलीज़ की थी, उसमें उन्होंने एक कैरेक्टर ऐसा जो मुख्य विलन का कैरेक्टर है वो महिलाओं के कपड़े पहनकर महिलाओं के ऊपर अत्याचार करता है, जो भी दुष्कर्म करता है। इसको लेकर उनको प्रॉब्लम हो गई कि ऐसे कैरेक्टर को तुमने विलन कैसे दिखा दिया। हालांकि J K Rowling ने बाद में कहा कि भाई ये सत्य घटनाओं से प्रेरित होकर मैंने ये कहानी लिखी है, पर लिबरल्स को और वोक्स को उससे क्या प्रॉब्लम भाई, तुम नहीं दिखा सकते ऐसे एक पुरुष को स्त्री के कपड़े पहनकर तुम उसको विलन कैसे दिखा रहे हो। वाह। हालांकि आपने माइंड हंटर अगर देखी होगी नेटफ्लिक्स की, उसमें भी आप देखेंगे आखिरी जो एपिसोड है उसमें जो विलन है वो स्त्री के कपड़े पहन रहा है। जो मुख्य विलन जो धीरे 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 हमारे सामने आता है ना माइंड हंटर में, उसमें मुख्य विलन स्त्री के कपड़े पहनता है। और उसके बाद नेटफ्लिक्स ने उसका अगला सीज़न कैंसिल कर दिया। इतनी बढ़िया सीरीज़, इतनी बढ़िया सीरीज़, नेटफ्लिक्स ने अगला सीज़न ही कैंसिल कर दिया क्योंकि उस विलन को आगे जाकर डेवलप किया जाने वाला था और मुझे विश्वास है कि उसी कारण से नेटफ्लिक्स ने उसे कैंसिल किया। दूसरा क्या कारण है, हालांकि नेटफ्लिक्स ने बोला नहीं है पर पता चल जाता है क्योंकि लिबरल्स नाराज़ हो जाएंगे भाई, एक पुरुष स्त्री के कपड़े पहनकर यानी ट्रांस वुमन बन के वो कैसे आप <laughs> विलन कुछ गलत काम करते हुए दिखा सकते हो, जाकि जबकि दुनिया भर में कई सारी ऐसी घटनाएं आ गई है, कोई पुरुष स्त्री के रूप में आइडेंटिफाई कर रहा था, महिला पर अत्याचार किया, उसको जेल में डाल दिया महिलाओं के, वहां जाकर उसने महिला पर बलात्कार किया। कोई स्कूल के बाथरूम में कई सारी लड़कियों के साथ में लड़का जो अपने आप को लड़की के रूप में आइडेंटिफाई कर रहा है वो उसने बलात्कार किया। कितनी घटनाएं आ गई है सामने। और दूसरी बात भाई, जो शारीरिक रूप से हमारा शरीर जैसा है बायोलॉजिकली, उससे अलग हम हैं। ये भाई तुम, तुम अपने मानसिक रूप से अस्थिर या जो भी ये तुम्हारा एजेंडा है वो अपने पास रखो ना यार, लोगों को तुम कैसे फोर्स कर सकते हो। लिबरल्स और वोक्स तो हमेशा कहते हैं ना, अभिव्यक्ति की आज़ादी, हम जो चाहे वो बोलेंगे, तुम्हें एग्री करना है तो करो, नहीं तो नहीं करो, तुम्हें किसी ने फोर्स किया हमने हमारे विचार पढ़ने के लिए। पर इन पर यह बात लागू नहीं होती। अब J K Rowling को जो विचार रखने रखने दो ना, प्रॉब्लम क्या है फिर। इसके बाद नवंबर 2021 में J K Rowling अपने घर में थी और वहाँ पर ये जो ट्रांस एक्टिविस्ट्स हैं वो उसके घर के बाहर पहुँच गए, हाँ, कुछ धरना वगैरह करने के लिए, बैनर्स वगैरह लेकर। और J K Rowling की जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसको उन्होंने सार्वजनिक किया। बताइए, इस हद तक, इस हद तक J K Rowling के परिवार और उन पर इस प्रकार से उन्हें थ्रेट्स लगातार मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके विचार केवल अलग हैं। अलग नहीं, वो अपने कॉमन सेंस का यूज करके जो बात लॉजिकल है वो बात केवल कह रही है, बस इस कारण से। इसके बाद 2021 में J K Rowling ने स्कॉटिश पुलिस की आलोचना की, क्योंकि स्कॉटिश पुलिस ने Transgender आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज किया था कि भाई हाँ, ट्रांस वुमन वुमन होती है, ट्रांस मैन मतलब जो अपने आप को जैसे आइडेंटिफाई करना चाहता है वैसे हम मान्य करेंगे, ऐसा स्कॉटिश पुलिस ने ये रिकॉग्नाइज किया था। इसकी आलोचना करते हुए J K Rowling ने लिखा, war is peace, freedom is slavery, ignorance is strength, the penised individual who raped you is a woman. जिस, जिसका शिश्नेन्द्रिय है, लिंग है, उसने जो तुम्हारा रेप किया जिस महिला का, वो पुरुष नहीं है, जिसका लिंग है पर वो पुरुष नहीं, वो स्त्री है। ये कटाक्ष करते हुए J K Rowling ने लिखा। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, J K Rowling ने केवल अपने कॉमन सेंस का, लॉजिक का यूज करके जो अपने ये विचार रखे, उस कारण से बाकी सब तरफ से तो विरोध हुआ ही, पर उनके ही Novel के कारण जिनका करियर बना, Daniel Radcliffe, Emma Watson, Rupert Grint आदि, हाँ, जिन्होंने हैरी, हरमाइनी, रॉन का कैरेक्टर प्ले किया है Harry Potter फिल्म सीरीज में, वो तक J K Rowling के विरोध में आ गए। Daniel Radcliffe ने तो केवल विरोध में नहीं आया, उसने तो एक राउंड टेबल होस्ट किया जिसमें ट्रांस एक्टिविस्ट को उसने बुलाया, देखो देखो मैं कितना इंक्लूसिव हूँ, मैं कितना कूल हूँ, ये दिखाने के लिए। Several actors known for portraying Rowling's lead characters in the Wizarding World either criticized her views directly or spoke out in support of trans rights, namely Daniel Radcliffe, Emma Watson, and Rupert Grint, as well as uh, Eddie Redmayne, uh, among others. मतलब ज़्यादातर जो एक्टर्स थे Harry Potter फिल्म सीरीज के, उन्होंने J K Rowling का सपोर्ट नहीं किया, उनको अकेला छोड़ दिया। इसके बाद J K Rowling ने एक जगह पर कहा कि when you throw open the doors of bathroom and changing rooms to any man who believes or feels he is woman, then you open the door to any and all men who wish to come inside. जब महिलाओं के बाथरूम के, चेंजिंग रूम के दरवाजे तुम खुले कर देते हो उन पुरुषों के लिए जो अपने आप को स्त्री के रूप में आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो तुम उन सब के लिए दरवाजे खुले कर रहे हो जो अंदर आना चाहते हैं। इसके बाद वार्नर ब्रदर्स और यूनिवर्सल स्टूडियोज का इस पर क्या स्टैंड था देखिए। Warner Brothers Entertainment and Universal Studios Parks and Resorts both released statements on 10th June 2020 emphasizing their prioritization of LGBTQ inclusion and diversity. मतलब उन वार्नर ब्रदर्स और यूनिवर्सल स्टूडियोज दोनों ने ही स्टेटमेंट्स जारी किए और कहा कि भाई हम LGBTQ जो कम्युनिटी है इन सबको इंक्लूड करने के लिए अपने कंटेंट में हमारे प्रायोरिटी पर हम काम कर रहे हैं इस पर कि हम आने वाले हमारे सभी कंटेंट में इनको इंक्लूड करेंगे, हम इसको सपोर्ट करते हैं इस एजेंडा को। हालांकि उन्होंने डायरेक्टली J K Rowling का नाम नहीं लिया या डायरेक्टली उनका नाम लेकर विरोध नहीं किया, पर हाँ ये बातें उन्होंने अवश्य कही। इसके अलावा उनके पब्लिकेशन से कुछ ऑथर्स ने जो रिज़ाइन कर दिया उसके बारे में सुनिए। Four authors including Owl Fisher resigned in protest from the Blair Partnership, Rowling's literary agency, after the company refused to issue a public statement of support for transgender rights. मतलब J K Rowling की जो कंपनी है लिटरेरी एजेंसी, उन्होंने आ, हम ट्रांस ये जो भी एक्टिविस्ट वगैरह हैं उनको सपोर्ट करते हैं ऐसा बयान जारी करने से मना कर दिया कि भाई हम अपने स्टैंड पर क्लियर है और इस रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा को हम सपोर्ट नहीं करते, जिसके बाद में उनके कंपनी से कुछ ऑथर्स ने रिजाइन कर दिया। और दोस्तों केवल यही नहीं, Harry Potter फिल्म सीरीज में आपने जो क्विडिच गेम देखा होगा, आ, उस फिल्म सीरीज के सफल होने के बाद में पूरी एक क्विडिच गेम की टूर्नामेंट्स वगैरह भी होती थी, उसके कई सारे उसको प्रमोट करने वाले कई सारे ग्रुप्स बने थे। तो ये जो क्विडिच लीग है उन्होंने J K Rowling के इन सारे बयानों के बाद में अपने गेम का नाम ही चेंज करने का निर्णय ले लिया। <laughs> मतलब जिनकी Novel से उस गेम की उत्पत्ति हुई, अब उस गेम को खेलने वाले लोग ही कह रहे हैं कि भाई हम J K Rowling के साथ में नहीं हैं, हम अपने गेम का नाम बदल लेंगे। 2022 से उनके गेम का नाम अभी क्विड बॉल हो गया है। वाह। इसके अलावा मार्च 2022 में J K Rowling ने लेबर लेबर पार्टी के लीडर केयर स्टर्मर की आलोचना की, क्योंकि उसने कहा था कि भाई ट्रांस वुमन आर वुमन, मतलब जो पुरुष है जो स्त्री के कपड़े पहनकर अपने आप को स्त्री के रूप में आइडेंटिफाई कर रहा है वो वुमन है, ट्रांस वुमन आर वुमन, ऐसा लेबर पार्टी के लीडर ने कहा था। तो J K Rowling ने उसकी भी आलोचना की। She accused him of misrepresenting the law and said that the Labour Party can no longer be counted on to defend women's rights. आज के बाद लेबर पार्टी को कोई अधिकार नहीं रहा है महिलाओं के अधिकार की बात करने का, ऐसा J K Rowling ने कहा जब ये बयान लेबर पार्टी से आया। इसके बाद अप्रैल 2022 में एक लेस्बियन विजिबिलिटी वीक होता है लिबरल्स का, मतलब जैसे प्राइड मंथ होता है ना, पूरे दुनिया भर के लिबरल्स और वोक्स इस LGBTQ एजेंडा को सपोर्ट करने के लिए प्राइड मंथ मनाते हैं, सड़कों पर ऐसे प्राइड मार्च वगैरह निकालते हैं, प्राइड परेड वगैरह निकालते हैं। तो उसी प्रकार से एक लेस्बियन विजिबिलिटी वीक भी होता है।
सेक्सुअल लिबरेशन को प्रमोट करने के लिए हमें अधिकार चाहिए, जिसके साथ चाहिए उसके साथ सोने का, जैसे चाहिए वैसे शारीरिक संबंध बनाने का। तो Rowling tweeted a picture Alison Bailey, caption Alison Bailey marches for L G B rights. तो वो जो विजिबिलिटी वीक था ना, तो उसका एक फ़ोटो लेकर J. K. Rowling ने ट्वीट करते हुए लिखा कि भाई Alison Bailey marches for L G B rights, T हटा दिया, बस एल जी बी राइट्स को मैं सपोर्ट करती हूँ, ऐसा J. K. Rowling ने कहा। मतलब वो हमेशा ही कहते हैं कि भाई ये जो जेंडर आइडेंटिटी का एजेंडा है उसको मैं सपोर्ट नहीं करती, बाकी सेक्सुअल लिबरेशन को सपोर्ट करती हूँ एल जी बी तक, आगे टी को मैं सपोर्ट नहीं करूँगी। तो in response Linda Riley, who started the new Lesbian Visibility Week in the United Kingdom, distanced herself from Rowling's views on transgender people and accused Rowling of using Lesbian Visibility Week to stir up hate in our community. तो जो लेस्बियन विजिबिलिटी वीक जो शुरू करने वाले आयोजक वगैरह हैं, उन्होंने J. K. Rowling की आलोचना की, अपने आप को उनसे अलग कर लिया और कहा कि भाई ये हमारे कम्युनिटी में फूट डालने का प्रयास कर रही है J. K. Rowling. मैंने कहा ना, लिबरल्स को प्रॉब्लम यह है कि भाई ये हमारे इतना लिबरल क्यों नहीं है। <laughs> मतलब लिबरल्स अपने ही लोगों को किस प्रकार से खा जाते हैं, देखिए उनका मतलब तुम ठीक है तुम लिबरल और वोक हो, पर थोड़े लिबरल और वोक क्यों हो, हा? तुम्हें तो हमारी तरफ पूरा लिबरल और वोक हो जाना चाहिए। इस कारण से विरोध, बताइए, ये अपने आप को लिबरल कहते हैं। इसके बाद मई 2022 में एक बहुत ही भयावह घटना हुई। एक लड़की ने अपने स्कूल के स्पीकर से बस ये प्रश्न पूछा कि भाई व्हाट इज़ अ वुमन, स्त्री क्या होती है। बस इस प्रश्न पूछने के कारण उस लड़की को स्कूल मैनेजमेंट ने, स्कूल के लोगों ने हरास किया। A student was hounded out of her school after questioning a speaker about what defines a woman. The writer called the treatment of the schoolgirl utterly shameful, adding, the girl's crime, saying sex exists. Education Secretary Nadhim Zahawi called the incident hugely concerning and unacceptable. कुल मिलाकर उस लड़की ने बस एक स्त्री क्या होती है ये पूछ लिया तो लिबरल्स और वोक्स को बहुत गुस्सा आ गया कि तुम हिम्मत कैसे हुई ये प्रश्न पूछने की, व्हाट इज़ अ वुमन. ये आजकल अमेरिका वेस्टर्न वर्ल्ड में बड़े बड़े पॉलिटिशियंस को इस पर प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एक पूरी डॉक्यूमेंट्री भी आई थी मैट वॉल्श की, आपने देखा ही होगा या नहीं देखा तो अवश्य देखना। इसको लेकर प्रॉब्लम हो गई उनको, क्योंकि उनका खुद की जो आइडियोलॉजी है वो इतनी खोखली है ये जेंडर आइडेंटिटी की कि उनके पास इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं है कि एक स्त्री क्या होती है। अब जब उत्तर ही नहीं होगा तो प्रश्न से उनको पीड़ा तो होगी ही। जो शारीरिक रूप से आप हैं वो आप उससे एग्री नहीं कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि भाई ये हम पर थोपा गया है, असाइन किया हुआ है पेट्रियार्कल सोसाइटी के द्वारा और हम इससे एग्री नहीं करते, हमारा जेंडर तो कुछ और ही है, ये तो कोई लॉजिक नहीं हुआ ना। तो जब कोई लॉजिकल आर्ग्यूमेंट ही किसी के सामने नहीं हो और आप उनसे बस एक सिंपल सा प्रश्न पूछ लो तो वो बौखला जाना उनका बिल्कुल स्वाभाविक है। इसके बाद स्कॉटलैंड ने 2022 अक्टूबर में एक बिल लाया था, जेंडर रिकग्निशन रिफॉर्म बिल। ये जितने भी अलग अलग 80 प्रकार के जेंडर है ना, उसको रिकग्नाइज करने के लिए बिल लाया गया कि हम मानेंगे इन सारे जेंडर्स को, aimed at expanding the rights of transgender transgender लोगों का अधिकारों को साथ देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए। Calling Nicola Sturgeon a destroyer of women's rights. तो J K Rowling ने इसका भी विरोध किया इस बिल का। और निकोला स्टर्जियन जो वहाँ की लेबर पार्टी नहीं, स्कॉटिश नेशनल पार्टी की लीडर है जो, उन्होंने ही ये बिल लाया था, नेशनल पार्टी। <laughs> और इस उनकी आलोचना की J K Rowling ने, कहा कि तुम महिलाओं के अधिकारों को डिस्ट्रॉय करने वाली हो, डिस्ट्रॉयर ऑफ वुमेन्स राइट्स। इसके बाद दिसंबर 2022 में J K Rowling ने एक शेल्टर शुरू किया जो सेक्सुअल असॉल्ट, सेक्सुअल अब्यूज से पीड़ित जो महिलाएं हैं उनके लिए। पर यहाँ पर उन्होंने इस शेल्टर के लिए एक एक नियम रख दिया कि ये केवल सिस जेंडर फीमेल के लिए होगा, मतलब जो शारीरिक रूप से स्त्री है केवल उनको ही यहाँ पर जगह मिलेगी। आ, इसको लेकर भी काफ़ी आलोचना हुई। लिबरल्स और वोक्स को प्रॉब्लम हो गई कि तुम ट्रांस वुमन को, यानी जो पुरुष है शारीरिक रूप से, उनको इस शेल्टर में जगह क्यों नहीं दे रही। वाह वाह, लिबरल्स और वोक्स। और अभी 2023 की शुरुआत में ही उन्होंने एक पॉडकास्ट में अपने इस पूरे सारे विचारों को फिर से अपने सामने रखा। उसको लेकर भी आपको कई सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे। तब भी लिबरल्स और वोक्स छाती कूटने लग गए थे। J K Rowling says her family have received threats because of her outspoken views on gender issue issues, but the Harry Potter author says I still don't regret standing up. पर मुझे कोई पछतावा नहीं है मैंने जो स्टैंड लिया उसके लिए। ये तो मैंने केवल कुछ कुछ बातें आपको बताई है, पिछले पाँच छः वर्षों में बहुत कुछ हुआ है। और वैसे J K Rowling को सेक्सुअल लिबरेशन के बारे में भी सोचना चाहिए, वहाँ पर भी लॉजिकली विचार करना चाहिए। मतलब उनका जो कहना है ना कि भाई मैं सेक्सुअल लिबरेशन को सपोर्ट करती हूँ, पैनसेक्सुअल, ओमनीसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, लेस्बियन के, भाई आखिर है तो इंद्रिय सुख, इंद्रिय की इंद्रिय वासना, काम वासना ही है वो। प्रकृति ने हमारे शरीर में जो शारीरिक संबंध बनाने की व्यवस्था की है एक स्त्री और पुरुष के बीच में, वो संसार चलता रहे, एक नवीन जीवन की उत्पत्ति हो, उसके लिए प्रकृति ने वो व्यवस्था की हुई है। बाकी काम वासना में गिरने को सबके लिए गलत ही कहा गया है। आप किसी को हेट्रोसेक्सुअल कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, भाई काम वासना से ऊपर उठने के लिए ही कहा जाता है। आखिर मैथुन का सुख क्या होता है? गुप्तांगों के घर्षण के सुख को हम मैथुन का सुख कहते हैं। अब वो गुप्तांगों के घर्षण का जो सुख है, आप अपोजिट सेक्स के साथ लीजिए, सेम सेक्स के साथ लीजिए, या फिर आप मुख मैथुन के द्वारा लीजिए जिसे ओरल सेक्स कहा जाता है, या फिर एनल जिसे गुदा मैथुन कहा जाता है। किसी भी प्रकार से आप मैथुन का सुख लीजिए, उसमें है तो अंततः वो काम वासना का ही सुख है, तो वो शारीरिक सुख ही।
उसको लेकर विक्टिम कार्ड खेलना या उसको लेकर हमें इस पेट्रियार्कल सोसाइटी ने हम पर अत्याचार किया, भाई तुमको जिसके साथ सोना है सो, जिसके साथ तुम्हें मैथुन का सुख लेना है जैसे लेना है लो, जितनों के साथ लेना है लो। अपने पर्सनल लाइफ में तुम क्या कर रहे हो किसी से किसी को कोई मतलब नहीं है, पर दूसरों को तुम्हारी इस लाइफस्टाइल से एग्री होना चाहिए या हमें इसमें बहुत प्राउड फील करते हैं और हम प्राइड मार्च निकालेंगे, हम लोगों को कहेंगे कि देखो देखो विजिबिलिटी वीक और हम हम खुलकर सामने आएंगे और तुम्हें हमें एग्री करना होगा, तुम्हारे बच्चों को भी हम जेंडर को लेकर कंफ्यूज करेंगे, तुम्हारे बच्चों के दिमाग में भी ये सारी सेक्सुअल लिबरेशन की और जेंडर आइडेंटिटी की बातें डालेंगे। ये क्यों? तुम्हें अपनी पर्सनल लाइफ में जो करना है करो, दूसरों को तुमसे एग्री होना चाहिए या हमें इस पर गर्व है या इसको लेकर विक्टिम कार्ड खेलना, इसमें क्या लॉजिक है? है तो इंद्रिय सुख शारीरिक वासना का ही ना। तो J. K. Rowling को तो और थोड़ा सा अपने विवेक का उपयोग <laughs> करना चाहिए। चलिए जो भी है, कुल मिलाकर लिबरल्स और वोक्स की हिपोक्रेसी देखिए, वो अपने ही लोगों को कैसे खा जाते हैं। उनकी समस्या ये है, प्रॉब्लम ये है कि भाई तुम हमारे इतने वोक क्यों नहीं हो, सबको उनके जितना ही वोक होना चाहिए। बाकी दोस्तों आपके इस पूरे जो कुछ भी हुआ पिछले पाँच छः वर्षों में J. K. Rowling के साथ में, या जो भी ये जेंडर आइडेंटिटी का आइडेंटिटी का एजेंडा है या सेक्सुअल लिबरेशन का जो एजेंडा है, उसको लेकर आपके क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।